हाँ जी दोस्तों, कैसे आप सब? चलिए पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस कॉर्पोरेट न्यूज़ के अंदर। और जो पहली बार इसे अटेंड कर रहे हैं इस कॉर्पोरेट न्यूज़ को मैं बता दूं, ये कॉर्पोरेट न्यूज़ रेलेवेंट है उन सभी बच्चों के लिए जो चाहे CA कर रहे हैं, चाहे CMA कर रहे हैं, चाहे सीएस कर रहे हैं या कोई भी और प्रोफेशनल कोर्सेज कर रहे हैं, क्योंकि जितना ज्ञान आप अपनी किताबों में थ्योरेटिकल रूप में पाते हैं या उनकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन रियल लाइफ में दिखाई जाती है और कि कैसे रियल लाइफ के अंदर वो घटनाएं घट रही हैं जिन्हें आप थ्योरी, थ्योरेटिकल लाइफ के अंदर पढ़ते हैं। ठीक है जी, तो आज की कॉर्पोरेट न्यूज़ में हमारे पास कौन-कौन सी न्यूज़ है? आज की कॉर्पोरेट न्यूज़ में हमारे पास कॉर्पोरेट गवर्नेंस की बहुत सारे फेलियर्स हैं यार। आ, हमारे पास कॉर्पोरेट गवर्नेंस का फेलियर देखने को मिला है एक सिल्वर लाइन टेक्नोलॉजी का, इनफैक्ट मैं कहूँगा बीएससी का भी, बताता हूँ कैसे। फिर गो फर्स्ट एयरलाइंस के डूबने की कथा है आज के डेट में। बाईजूस को लेकर एक बड़ी अजीब घटना है, मैं खुद हैरान हूँ कि भाई साहब अभी भी आज की डेट में भी मतलब क्या क्या हो रहा है समझ नहीं आ रहा। फिर हमारे पास एक मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर ने जो आज Zee एंटरटेनमेंट के अंदर जो ऑर्डर पास किया है उससे रिलेटेड न्यूज़ है। तो सबसे पहले हम यही कवर करते हैं Zee एंटरटेनमेंट वाली न्यूज़ ही। देखो जी, Zee एंटरटेनमेंट को क्या हुआ है कि आप जानते हैं इनकी सोनी के साथ डील हो रही थी, डील क्लैश हो गई। फिर अभी रिसेंटली Zee में एक दोबारा सा पुश आया बहुत ज़बरदस्त, और वो, वो पुश क्यों आया था? क्योंकि अब पहले तो हमें लगा था कि शायद सोनी के साथ डील का रिवाइवल हो रहा है, बट जो र्यूमर्स मार्केट में चल रहे हैं वो ये चल रहे हैं इस टाइम कि शायद अदानी इसके अंदर आ सकते हैं, बट ये केवल र्यूमर्स हैं और जो मुझे भी इधर उधर से सुनने को मिल रहा है, कोई मेरे पास इसका कोई बेस नहीं है, कोई कंफर्म करने वाली कोई घटना मेरे पास नहीं है। तो शायद इन्हीं र्यूमर्स के चलते ही आ, हुआ क्या था, कुछ तो हुआ है, धुआं उठा है, मतलब आग तो लगी थी, पक्की बात है। क्यों? क्योंकि अचानक एक दिन Zee और सोनी दोनों ने एक दूसरे के ऊपर डाले हुए केसेस विड्रॉ कर लिए थे। फिलहाल आज क्या हुआ है, CA इंटर, CMA इंटर, ये सभी करने वाले बच्चे, इनफैक्ट CA फाइनल, ये सभी बच्चों को अगर ध्यान हो तो एनुअल जनरल मीटिंग सेक्शन 96 के अंदर उसकी ड्यू डेट निकाली जाती है। अब एनुअल जनरल मीटिंग की जो ड्यू डेट होती है सेक्शन 96 के अंदर जो भी ड्यू डेट आई है उसके अंदर मैक्सिमम तीन महीने का एक्सटेंशन आरओसी दे सकता है अगर जेन्युइन रीजन है तो। अब Zee वालों का यही कहना था कि सर हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट टाइम से रेडी नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए हमें एक्सटेंशन दे दीजिए। अब आरओसी ने एक्सटेंशन तो इन्हें तीन महीने का दे दिया, बट साथ में एक राइडर लगा दिया, एक क्लॉज लगा दिया कि ये हरकतें अब दोबारा मत करना। तो आज ये एक्सटेंशन मिला है। तो कई बच्चे कहते थे ना कि रियल एग्जाम्पल, रियल एग्जाम्पल, तो देखो सेक्शन 96 का एक परफेक्ट एग्जाम्पल Zee एंटरटेनमेंट का आज ही आया है। एक्सटेंशन तो तीन महीने के साथ मिला है, साथ में डांट भी मिली है Zee एंटरटेनमेंट में। फिलहाल इससे रिलेटेड न्यूज़ बड़ी ही मतलब पेचीदा बनी हुई है कि क्या सोनी के साथ डील होगी? क्या पुनीत गोयनका दिसंबर में अपना पदभार छोड़ेंगे, मुक्त करेंगे कंपनी को? और अभी रिसेंटली अभी एक और घटना हुई है कि सुभाष चंद्र ने सेबी से पंगा ले लिया है कंपनी के जो फॉर्मर एमडी हैं सुभाष चंद्र, जिन्होंने जी का स्थापना की थी, उनका सेबी से पंगा हो गया है। मैं एक दिन मैं जी के ऊपर तो कितनी कथाएं कर, कर लो ना उतनी कम है, इतनी कथाएं की जा सकती है। अब सुभाष चंद्र क्यों पंगे ले रहे हैं सेबी से, ये डेफिनेटली मैं अगले एक या दो न्यूज के अंदर कवर करूंगा कि सुभाष चंद्र क्यों पंगे ले रहे हैं आजकल सेबी से, और पूरे पीछे का पॉलिटिकल रीजन सारा समझाऊंगा कि क्या क्या चल रहा है। फिलहाल आज की अगली न्यूज पर आते हैं। फिलहाल जी एंटरटेनमेंट की इतनी ही न्यूज है। आज के तीन महीने का एक्सटेंशन एजीएम के लिए मिल गया है ताकि ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट रेडी कर सकें। आज की हमारी अगली न्यूज बड़ी अजीब है, सिल्वर लाइन टेक्नोलॉजी को। अब ये सिल्वर लाइन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड न्यूज क्या है कि भाई साहब ये कंपनी वो है जब 2001 में स्टॉक मार्केट का स्कैम हुआ था, केतन पारेख ने जो स्कैम किया था जहां पे सर्टन 20-25 कंपनियों के शेयर बढ़वाए थे, तो ये वो कंपनी थी, उनमें से ये कंपनी थी। अब सेबी ने ना अपनी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद इस कंपनी पे आ, मतलब इस कंपनी को दोषी पाया था और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने इस कंपनी के ऊपर बैन लगा दिया था, मतलब इस कंपनी के ऊपर शेयर्स के डीलिंग के ऊपर बैन लगा दिया था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने। But Bombay stock exchange over a period of time खुद अपने आप में कई बार कॉर्पोरेट गवर्नेंस के सवालों में घिरा रहा है कि पता नहीं कई कई बार अजीब सी कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे उनके डिसीजन मेकिंग होती है और आज भी कुछ ऐसा ही हुआ है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने आज क्या हुआ है कि इनका जो सस्पेंशन था वो विड्रॉ कर दिया। अब विड्रॉ कर दिया, चलो जी मैं कह सकता हूं कि शायद कंपनी सुधर गई होगी ना, सुधरी भी नहीं है कंपनी ने पिछले चार, अच्छा एक बात का ध्यान रखना, अगर आपके सस्पेंशन ऑफ ट्रेडिंग हो जाती है किसी कंपनी की क्योंकि आपकी इन्वेस्टिगेशन वगैरह चल रही है, तो कंपनी को कंप्लायंसेस करते रहना पड़ता है, कंपनी को सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह भरते रहना पड़ता है। आप जानते हैं सेक्शन 137 के अंदर कंपनी को फाइनेंशियल स्टेटमेंट एजीएम के अंदर अप्रूव करके आरओसी को फाइल करनी पड़ती है 30 दिन के अंदर। एनुअल रिटर्न सेक्शन 92 के अंदर कंपनी को एजीएम के 60 दिन के अंदर अंदर आरओसी के पास सबमिट करनी पड़ती है। कंपनी ने कुछ भी नहीं किया। इनफैक्ट कंपनी के जो मेन चेयरपर्सन थे उनकी डेथ हो गई। ये इंटीमेशन इमीडिएटली स्टॉक एक्सचेंज को जानी चाहिए, कंपनी ने ऐसा भी नहीं किया। बावजूद इन सब घटनाओं के अचानक से बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने कहा लो जी आपका जो सस्पेंशन था हम वो वापस लेते हैं। ऐसी कंपनी जो इतनी नॉन कंप्लायंट है, पिछले तीन साल से कोई डॉक्यूमेंट फाइल नहीं किया, अपनी कोई भी इंफॉर्मेशन वगैरह बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को सप्लाई नहीं कर रही, उसके बावजूद भी उसका सस्पेंशन रिमूव कर दिया गया है। बड़ी अजीब सी वाकया हुआ है सिल्वर लाइन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड में। देखना है आगे चलकर क्या होता है कि क्या कोई कोर्ट इस पर एक्शन लेता है या नहीं लेता, बट बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का ये डिसीजन जो है बड़ा अजीब, अगेन उनके कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लगाता है जो हमेशा से रहा है उसके घेरे में ही। चलिए अगली न्यूज पर आते हैं।
आखिरकार हमारी एक एयरलाइंस और डूबने की कगार पर आई गई, गो फर्स्ट एयरलाइंस। कथा कहां से शुरू हुई थी? कंपनी ने इंजन के पैसे चुकाने, मतलब नहीं चुका पाई थी कंपनी अपने इंजन के पैसे, तो फिर इंजन मैन्युफैक्चर जो इंजन सप्लाइंग कंपनी है उन्होंने क्या किया था, अपने इंजन उठा लिए थे। अब जब वो इंजन उठा के ले गए तो कंपनी के प्लेन ग्राउंड पे हो गए। धीरे धीरे करके फ्लाइट कैंसिल होने लगी, धीरे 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 धीरे, मतलब ये वो रोग था जो जो कि कुष्ठ रोग की तरह चारों पूरे कंपनी में फैल गया और ऐसा फैला ऐसा फैला कि आज पूरी की पूरी कंपनी इंसॉल्वेंट है। इंसॉल्वेंसी के अंदर जब भी होती है कोई कंपनी तो हम जानते हैं इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड में कंपनी जाती है। अब इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड में 180 दिन मिलते हैं कंपनी को रिवाइव करने के लिए। कंपनी के क्रेडिटर कंपनी का कंट्रोल अपने हाथों में लेकर कोशिश करते हैं कि कंपनी को रिवाइव किया जा सके उन 180 दिन के अंदर, परंतु यहां पर 180 दिन बीत जाने के बावजूद भी कंपनी के क्रेडिटर्स ने कहा कुछ हो नहीं सकता, तो उन्होंने कहा जी लिक्विडेशन में भेज दे जाना चाहिए कंपनी का, क्योंकि हमने इंतजार बहुत कर लिया मगर कोई भी इस कंपनी को टेक ओवर करने को तैयार नहीं है, तो कंपनी को लिक्विडेशन कर दो। बट वैसे तो कंपनी का लिक्विडेशन हो जाना चाहिए था, बट अगेन सरप्राइजिंगली एनसीएलटी ने कंपनी के प्रमोटर्स को तीन हफ्ते का वक्त दिया रिप्लाई फाइल करने के लिए। अब ये क्यों दिया, मतलब लॉ में तो नहीं लिखा हुआ, बट अगेन हमारे जज साहब हैं तो ऑनरेबल हैं, तो वो जो भी कहेंगे उसको मानना ही पड़ता है। कहीं ना कहीं शायद वो ये सोच रहे हो कि एक कंपनी को, इतनी बड़ी एयरलाइंस को बंद होने से रोका जा सके तो कोई और प्लान निकाला जा सके, क्योंकि एक बार उन्होंने लिक्विडेशन पे मोहर लगा दी तो कंपनी का अंत खत्म, मतलब कंपनी तो अंत निकट है फिर। तो इसलिए उन्होंने तीन हफ्ते का रिप्लाई फाइल करने का एक टाइम दिया है। तो मतलब अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आप फाइनल ऑर्डर लेगा एनसीएलटी की, फाइनली करना क्या है, लिक्विडेशन में जाना है या कुछ और नया चमत्कार हो सकता है जिसकी संभावना है नहीं। चलिए अब आज की सबसे इंटरेस्टिंग न्यूज पे आता हूं। ये न्यूज सुनना और आज मुझे कमेंट में जरूर लिखना कि आपका इस पे, इस घटना पे आपका क्या विचार है। बड़ी इंटरेस्टिंग घटना है आज की। ये ऐसी घटनाएं बड़ी कम आती हैं, महीनों, छह महीनों में एक बार आती हैं। मैं पूरी कथा आपको सुनाता हूं। बायजूस, इन्होंने क्या किया, बीसीसीआई के वहां एडवर्टाइजमेंट की आईपीएल के अंदर प्लेयर्स के जर्सी पे लिखा हुआ था बायजूस, उसके लिए इन्हें बीसीसीआई को पेमेंट करनी थी एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस की, जो इन्होंने नहीं की। बीसीसीआई ने कंपनी के ऊपर केस किया इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड में, केस एडमिट हो गया। केस एडमिट होता ही बीसीसीआई ने किस चीज के पैसे लेने थे? गुड्स एंड सर्विसेज के पैसे लेने थे, यानी कि बीसीसीआई को कहा जाएगा operational creditor under the insolvency and bankruptcy code.
अब आईबीसी यानी कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड कहता है कि जैसे ही कंपनी इंसॉल्वेंसी में एडमिट होती है वैसे ही उसका कंट्रोल उसके क्रेडिटर्स के पास चला जाता है। मगर कौन से क्रेडिटर्स? वो क्रेडिटर्स नहीं जिन्होंने गुड्स और सर्विसेज के पैसे लेने हैं, बल्कि वो क्रेडिटर जिन्होंने कंपनी को लोन दिया है, कॉल्ड एज फाइनेंशियल क्रेडिटर्स। बात समझ आ गई? फाइनेंशियल क्रेडिटर के पास कंट्रोल जाता है, ऑपरेशनल क्रेडिटर के पास नहीं जाता। गुड्स एंड सर्विसेज वालों के पास नहीं, जिन्होंने लोन दिया उनके पास कंट्रोल जाता है। और वो ये कंट्रोल कैसे एक्सरसाइज करते हैं? किसी इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल के थ्रू। आपके सामने एक खड़ा है, ठीक है जी। अब कंपनी का जो सबसे बड़ा फाइनेंशियल क्रेडिटर था वो थी यूएस बेस्ड एक कंपनी, एक ट्रस्ट, जिसने कि कंपनी को लेंड किया था। लगभग कंपनी को दिए गए लोन का 98% तो केवल इसी क्रेडिटर के पास था। सब समझ आ रहा है? तो यानी कि 98% जितना आपका लोन होता है ना उतने आपके पास वोटिंग पावर होते हैं इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड में। तो अल्टीमेटली यही होना था कि जो इसने कहना था होना तो वही था। कमेटी ऑफ क्रेडिटर में 98% डेट इसी कंपनी का है, यूएस बेस्ड ट्रस्ट का है, तो 98% वोटिंग पावर भी इसके पास है एक तरीके की। ओके, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, कंपनी एडमिट हो चुकी थी। अच्छा, अब, अब क्या हुआ? अब घटना को आगे लेके चलते हैं। हुआ क्या कि कंपनी के जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल अपॉइंट हुए, कंपनी के इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल अपॉइंट हुए, जैसे हम लोग जो होते हैं, मतलब जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल का रोल निभाने के लिए एलिजिबल होते हैं देश में। अब हुआ क्या, इनका काम होता है कि कमेटी ऑफ क्रेडिटर एक बनाना, मतलब क्रेडिटर का एक ग्रुप बनाना जिसमें केवल फाइनेंशियल क्रेडिटर्स आए। कंपनी के इस इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल ने वेरी सरप्राइजिंगली सबसे बड़े क्रेडिटर को लिस्ट ऑफ द क्रेडिटर, मतलब पंकज श्रीवास्तव जिनका नाम है, उन्होंने इस क्रेडिटर का नाम कमेटी ऑफ क्रेडिटर में रखा ही नहीं, ये कहते हुए कि आप क्रेडिटर के रूप में एलिजिबल नहीं हैं क्योंकि आप एक ट्रस्ट हैं। ट्रस्ट एलिजिबल होता है, यस, बट आपकी, आपको आपके बाकी ट्रस्टीज से कंसेंट चाहिए थी, वो जो नहीं मिली है, इसलिए हम आपको एलिजिबल नहीं मानते, और 98% वाले क्रेडिटर को लिस्ट से बाहर कर दिया है जो कि यूएस बेस्ड है। अब वो कह रहा है यूएस बेस्ड जो लेंडर है जिसने 98% लोन दिया, वो कह रहा है 98% लोन मेरा है। वाह रे तुम्हारे देश के कानून कि 98% लोन मेरा है और मैं ही इस लिस्ट से बाहर हूं।
तो ये तो गलत बात है। बट ये पंकज श्रीवास्तव जी का कहना है जी नहीं जी, आप हमारी इस लिस्ट में आ ही नहीं सकते क्योंकि आप एलिजिबल नहीं हैं। आज यूएस बेस्ड इस जो फाइनेंशियल क्रेडिटर है, इन्होंने कोर्ट में एप्लीकेशन फ़ाइल की थी और कोर्ट ने कहा है कि आप एक फ्रेश पिटीशन फ़ाइल कीजिए कि आपके साथ ये ये हुआ है। बट इतनी नायाब घटना मैं पहली बार देख रहा हूँ। जो मुझे लग रहा है हो क्या रहा है कि बीसीसीआई इस पूरी प्रोसेस को अपने अंडर करना चाहता है, अपने कंट्रोल में करना चाहता है, परंतु वो कर नहीं सकता था क्योंकि 98 परसेंट वोटिंग किसी और के पास थी। बाकी दो परसेंट के साथ तो बीसीसीआई की फिर भी सेटिंग हो जाएगी, बट वो 98 परसेंट के साथ तो हो ही नहीं सकती क्योंकि वो यूएस बेस्ड है, वो तो अपना डिसीज़न लेगा। तो अच्छा होगा कि उसी को ही आउट कर दो, और यही हुआ। वो भाई साहब वो देख रहा है अभी तक भी, उसको झटका अभी तक भी समझ नहीं आया हुआ क्या है कि वो बाहर कैसे हो गया, जबकि उसके पास 98 परसेंट वोटिंग पावर थी। तो बड़ा इंटरेस्टिंग मैं कह रहा हूँ, एक नायाब एग्जाम्पल बनेगा बाईजूस का, जो भी होने वाला है यहाँ पर देखने वाला बनेगा। फ़िलहाल अब यूएस बेस्ड फर्म अगले हफ़्ते तक एप्लीकेशन फ़ाइल करेगी कि हमें क्रेडिटर के रूप में लिया जाए, यानी कि एक पक्की बात है कि बाईजूस की कहानी बहुत लंबी चलने वाली है, कई साल तक जाने वाली है, इसकी इंसॉल्वेंसी होगा या क्या होगा, कई साल तक चलने वाला है ये मामला, ये जल्दी खत्म नहीं होता। तो ये थी हमारी आज की कॉर्पोरेट न्यूज। अगली ही अगली ऐसी ही किसी कॉर्पोरेट न्यूज के साथ हम जल्द मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye, take care.